स्यांगर प्रदेश दाद्रन अगर हविली मां कोरोना ना केसो ए फरी माथ उचकता आरोगी विबाग दोर्तू थाईजवा पाम्युशे केंद्रो सासित दाद्रन अगर हविली मां कोरोना संक्रमन रटकाव मांते रात्री ना 10 ती सवारे 5 वागे सुधी करफू लागी करिदे वमावियो शे साथे साथे प्रवासियों मांते बाग बगी चापन बंद राखवा मांविया शे जयरे मात्र 10-12 विद्यार्थिओं बाध करता अन्य विद्यार्थिओं माट शाड़ा बंद करदिवं आविशे प्रशासन्द आरोगी विभाग द्वारा कोरोना ना दर्दियुने सारवार अप्पमा साते साते सरकारी होस्पिटल ना ने आरोगी केंद्रा मरसी करण अभ्यांच चरू करवं मा आवियुशे अगर हवेली एड्मिनिस्ट्रेशन तरफ थी बहुँ सारी एक पहल छे आरी ते आपणने अपणने घरनी नजीक वैक्षिनेशन नूँ प्रोग्राम स्टार्ट करो छे अने बदाने मदद रूप थाई सके छे अने बदा वो आसानी थी आ वैक्षिन लगावड आवी सके छे मैं दॉक्तर वीक्षिन लगावड दार्टर नगरली दामनन व्यू यह आप सब को बताना चाहता हूं कि कोविट का सेकेंड फेस शुरू हो चुका है और हमारे भी डिस्ट्रिक्स में वापस कोविट के केसिस बढ़ने लगे हैं खासकर दादर नगर अविली और दमन में इसमें हम सब को एत्यार बरतनी हैं और जो पूरे कोविट प्रोटकॉल्स हैं मास्क पहनना सोशल डिस्टेंसिंग सैनिटाइज हैंड को हैंड वाश करना यह सब आप प्लीस पालन करें हैं इन सब चीजों का बहुत ही इंपॉर्टेंट है और कोविट जैसा अब अर्बन एरियास को बहुत जादा एफट किया हुआ है रूरल एरियास में कम हैं तो अर्बन एरियास के लोग यह सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करें और एड्मिस्टेशन ने अभी एक और दिक करें लें किसी को भी फीवर सो फ्रोट लॉस अफ टेस्ट लॉस असमेल या बॉड़ी एक सीवियर है तो नजदी की हेल्थ जो सेंटर्स हैं हॉस्पिटल्स हैं वहां जाके टेस्ट कराएं और इलाज भी कराएं इलाज और टेस्ट पूरे हमारे गवर्मेंट के हेल्थ फै दूसरी एक इंपॉर्टन चीज है कि हमने कोविट का इम्मिनाजेशन शुरू कर दिया है और पहली तारिक से हम अब फॉर्टी फाइज के जिदने भी लोग हैं सब को देने वाले हैं अब यह हम पूरे जो हॉस्पिटल्स और हेल्थ सेंटर्स प्राइमरी हेल्थ सेंटर् चुर्ब डिस्ट्रिक फास्पर्टी में दे रहे हैं और इसके अलावा हमने हाउजिंग सॉसाइटी और इंडस्ट्री को भी तर्गेट किया है कि वहां पे भी हम यह इसकी वेवस्था कर रहे हैं और वहां पे भी हम देने के लिए तैया है आप किसी को भी वैक्सिनेशन लेना है या वैक्सिनेशन की जानकारी चाहिए तो हमारे टॉल फी नंबर वन जरो फोर बे कॉल करें वो आपको बता देंगे कि कैसे इसको प्लान करना है चाहिए इंडस्ट्री हो या हाउसिंग कॉलिणी सुसाइटीज हो उनको कैसे उनकी एरिया में प्लान करना है और कब उनके हाँ हमारे वैक्सिनेटर्स आकर वैक्सिन दे देंगे वो